हरियाणा के कुरुक्षेत्र में आज सुबह नेशनल हाईवे पर एक बस और ट्रक की टक्कर हो गई। इसमें बस के ड्राइवर और कंडक्टर घायल हो गए। इनके साथ दो यात्रियों को भी चोटें आई हैं। मौके पर पुलिस ने घायलों को अस्पताल पहुंचाया। पुलिस का कहना है कि बस के ड्राइवर को नींद की झपकी लग गई थी, जिससे यह हादसा हुआ है। बाकी जांच की जा रही है। दुर्घटना के बाद ट्रक और उसका ड्राइवर फरार हो गए थे, उनकी भी तलाश की जा रही है। पुलिस के अनुसार यात्रियों से भरी एक एसी बस पंजाब से दिल्ली एयरपोर्ट के लिए जा रही थी। जब ये बस हरियाणा के कुरुक्षेत्र में शाहबाद के मोहन पेट्रोल पंप के पास पहुंची तो एक ट्रक से जा टकराई। यह हादसा आज सुबह करीब पौने पांच बजे नेशनल हाईवे 44 पर हुआ। हादसा इतना जोरदार था कि बस के आगे का कैबिन पूरी तरह क्षतिग्रस्त हो गया। इसमें बैठे ड्राइवर और कंडक्टर को ज्यादा चोटें आई हैं। वहीं दो यात्री भी घायल हुए हैं, उन्हें अस्पताल भेज दिया गया था। वहां से उन्हें छुट्टी भी दे दी गई है। इस हादसे में किसी की भी जान को खतरा नहीं है। जांच अधिकारी ने बताया कि हमें डायल 112 से सूचना मिली थी कि कुरुक्षेत्र के शाहबाद में हाईवे पर मोहन पेट्रोल पंप के पास हैवी एक्सीडेंट हो गया है। इसमें एक ट्रक ने टक्कर मारी थी। लोगों ने बताया कि बस के ड्राइवर को एकदम नींद की झपकी आ गई थी, जिससे बस ट्रक में जा टकराई। इस दुर्घटना में ड्राइवर और कंडक्टर को चोटें आई हैं। वहीं दो यात्री भी घायल हैं। इन सभी को एम्बुलेंस में डालकर अस्पताल भेजा गया है। ये बस पंजाब से दिल्ली एयरपोर्ट के लिए जा रही थी। मौके पर पहुंची पुलिस ने सभी यात्रियों को दुर्घटनाग्रस्त बस से उतारकर उन्हें दूसरी बस में बिठाकर दिल्ली के लिए रवाना कर दिया था, जबकि घायलों की हालत में सुधार है। एक्सीडेंट के बाद मौके पर जाम की स्थिति बन गई थी। पुलिस ने जाम को भी क्लियर करवाया और टूटी बस को बीच सड़क से साइड में करवाया।